फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं THEORY OF MACHINES में rope drive के बारे में। आज का जो टॉपिक है वह है rope drive. Rope drive क्या होती है? The rope drive is widely used where large amount of power is to be transmitted from one pulley to another pulley over a considerable distance. Rope drives use a number of circular section ropes rather than a single flat belt. Rope drive जो होती है वो एक ज़्यादा लार्ज अमाउंट पावर आप ट्रांसमिट करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है एक पुल्ली से दूसरे पुल्ली के लिए, one pulley to another pulley. ये डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस पे हो सकती है। Rope drive, rope drive के, के द्वारा भी हम लोग वन पुल्ली से अनदर पुल्ली के लिए पावर को ट्रांसमिट करते हैं। ये सिंगल फ्लैट बेल्ट के फॉर्म में भी यूज हो सकती है, मल्टी फ्लैट फॉर्म के भी, भी यूज हो सकती है। क्रॉस सेक्शन डायग्राम जो इसका है, क्रॉस सेक्शन डायग्राम इसका ये वाला है। इसमें हमारे पास दिया हुआ है ये, ये हमारे पास जो कि इसका rope drive कैसे होती है उसके बारे में समझाने के लिए है। रोप जिसको हम हिंदी में रस्सी भी बोलते हैं, रस्सी की ड्राइव होती है, इसको rope drive बोलते हैं। इसके द्वारा हम कोई लोड को भी हम हैंग कर सकते हैं। इसमें दिया हुआ हमारे पास ये रोप है और ये टू बीटा इसका एंगल रहता है, एंगल ऑफ ग्रूव होता है टू बीटा, और यहाँ पर रोप होता है ये वाला। ये डायग्राम है cross section of a rope, rope का cross section. Cross section diagram जो है रोप का ये वाला है रोप, और ये टू बीटा है ग्रूव एंगल। अब इसमें आता है सबसे पहले types of rope drive. Rope drive के कौन कौन से टाइप होते हैं? मेनली rope drive के दो टाइप होते हैं, एक होता है fibre Rope और एक होता है wire Rope. Fibre Rope होता है जो कि फाइबर का बना हुआ होता है, wire Rope होता है वायर का बनाया जाता है, wire Rope कहलाता है। सबसे पहले इसमें हम जानेंगे fibre Rope. Fibre Rope क्या होता है? The ropes for transmitting power are usually made from fibrous material such as hemp, manila and cotton. जो fibre Rope होता है, fibre Rope मेनली हम लोग फाइबर मटेरियल को मिला करके बनाते हैं, जिसमें हेम्प, मैनिला और कॉटन का बनाई बनाई जाती है ये। Since the hemp and manila fibers are rough, therefore the rope made from these fibers are not very flexible and possess poor mechanical properties. जो हेम्प और मैनिला होता है वो फाइबर का एक रफ पीस होता है, जिसके द्वारा जो fibre Rope होती है वो फ्लेक्सिबल नहीं होती है, बहुत ही फ्लेक्सिबल नहीं होती है, और ये मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के लिए काफ़ी पुअर कंडीशन में ये काम करती है। ये fibre Rope कहलाती है। Fibre Rope क्या होता है? The ropes of transmitting power are usually made from fibrous material such as hemp, manila and cotton. Since the hemp and manila fibers are rough, Therefore the ropes made from these fibres are not very flexible and possess poor mechanical properties. Fibre material जो रोप होती है वो इस टाइप की होती है। ये जो रोप होती है ये fibre Rope होती है, इसको हम फाइबर की रस्सी बोलते हैं। ये फाइबर मटेरियल की मिला करके बनाई जाती है, जिसमें हेम्प, मैनिला और कॉटन का मिक्स करके बनाते हैं इसको। ये कहलाता fibre Rope. एडवांटेजेस हैं इसमें fibre Rope के advantage, they are give smooth, steady and quick service. Second है they are little affected by auto outdoor condition, the shafts may be out of strict alignment. Fourth है they give high mechanical efficiency. तो ये हमारे इसमें एडवांटेजेस दिए हुए हैं रोप, fibre Rope के। fibre Rope के एडवांटेजेस हैं they give smooth, steady and quick service and they are little affected by outdoor conditions, the shafts may be out of strict alignment and they give high mechanical efficiency. ये काफ़ी स्मूथ और स्टडी टाइप की सर्विस होती है इसकी, और ये काफ़ी छोटे लेवल पर इसका यूज कर सकते हैं और ये काफ़ी स्ट्रिक्ट होती है अलाइनमेंट के फॉर्म में, और इसकी मैकेनिकल एफिशिएंसी काफ़ी हाई होती है। इसके एडवांटेजेस हैं। फिर आता है wire Rope. सेकंड जो है वो है wire Rope. Wire Rope होता है when a large amount of power is to be transmitted over long distances from one pulley to another. अगर कोई ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस पर अगर पावर को ट्रांसमिट करना है, ज़्यादा अमाउंट में पावर ट्रांसमिट करना है one pulley to another pulley, तो वहाँ पर हम wire Rope का इस्तेमाल करते हैं। इस पुल्ली में हम 150 मीटर्स अपार्ट तक हम डिस्टेंस को उसको मेजर कर सकते हैं ज़्यादा। Then wire ropes are used. The wire ropes are widely used for in elevators, mine hoists, cranes, conveyors, hauling devices and suspension bridges. इसमें जो wire Rope का यूज होता है ये एलिवेटर में यूज होता है, माइन होस्टिंग्स में होता है, क्रेन में होता है, conveyors, hauling devices and suspension bridges, इन सब में wire Rope का यूज होता है। ये जो रोप रखी हुई है ये रोप बताई गई है wire Rope, ये वायर की बनाई जाती है, wire Rope कहलाती है। इसके द्वारा हम large amount of power transmit इसमें हम कर सकते हैं one pulley to another pulley. इसके द्वारा हम pulley one fifty metres apart length का हम इसमें wire Rope का यूज कर सकते हैं। इसका यूज wire Rope का generally elevator, mine hoists, cranes, conveyors, hauling devices and suspension bridges में इसका इस्तेमाल होता है। ये जो वायर है ये कहलाएगा wire Rope, ये रोप है wire Rope है। अब दिया हुआ ये advantages of wire rope. Wire rope के एडवांटेजेस कौन है? फर्स्ट है these are lighter in weight.
इसका जो वजन होता है काफ़ी हल्का होता है। दीज ऑफर साइलेंट ऑपरेशन, इसके द्वारा हम काफ़ी शांतपूर्वक तरीके से काम कर सकते हैं। These can withstand shock loads, इसके द्वारा हम शॉक लोड का यूज कर सकते हैं। दीज आर मोर रिलायबल, ये काफ़ी ज़्यादा रिलायबल होता है। They do not fail suddenly, ये कभी फेल नहीं होता है, इसको जनरली सडनली ये फेल नहीं हो सकता है। These are more durable and the efficiency is high, इसकी एफिशिएंसी हाई होती है। द कॉस्ट इज लो, इसका खर्चा काफ़ी कम होता है। तो इसके एडवांटेजेस हैं, फर्स्ट है these are lighter in weight, these offer silent operation, these can withstand shock loads, these are more reliable, they do not fail suddenly, these are more durable, the efficiency is high, the cost is low. ये इसके एडवांटेजेस है wire Rope के। एडवांटेजेस ऑफ wire Rope का कौन से कहलाएंगे? ये कहलाएंगे एडवांटेजेस ऑफ wire Rope. तो इसमें हमने पढ़ा rope drive, types of rope drive, wire rope and fibre rope. Fibre rope के इसमें एडवांटेजेस पढ़े एंड wire Rope के एडवांटेजेस पढ़े हुए हैं। इसके बाद इसमें हम जो पढ़ते हैं जो rope drive होता है, rope drive में हमारे पास टेंशन रेशियो होता है। टेंशन रेशियो का फार्मूला पढ़ते हैं, जो ratio of driving tension for rope drive, तो इसका फार्मूला हमको ये वाला पढ़ना है, ratio of tension, tension ratio का फार्मूला ये हो जाएगा 2.3 log T one upon T two equal to mu into theta cosec beta. इस फार्मूले का हम यूज करेंगे rope drive में। जो भी rope drive के न्यूमेरिकल रहेंगे उसमें हम इस फार्मूले का यूज करेंगे। 2.3 log T one upon T two equal to mu into theta into cosec beta, जहां पर टी वन है tension on the tight side and T two है tension on the slack side. Tight side का टेंशन टी वन है, स्लैक साइड का टेंशन टी टू है। म्यू है इसमें कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, थीटा है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट और बीटा जो है वो है ग्रूव का एंगल। जो पुल्ली में जो ग्रूव होती है, ग्रूव एंगल होता है, ग्रूव जो एंगल होता है उसका एंगल है बीटा, बीटा एंगल कहलाएगा ग्रूव एंगल। तो ये इसका फार्मूला है, इस फार्मूले का इसमें यूज होगा ratio of driving tension for rope drive, rope drive में इसका यूज किया जाएगा। ये इसका टॉपिक कंप्लीट होता है रोप, rope drive. इसके बाद इसके न्यूमेरिकल को पढ़ेंगे।